नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, बॉलीवुड एक ऐसा गटर है जहां इंसान के इंसान बने रहने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा कम रहती हैं। लेकिन लोग यहां आते हैं स्टार बनने, लेकिन वो किन धंधों में उतर जाते हैं ये खुद भी वो जान नहीं पाते। आज मैं जिस एक्ट्रेस की बात कर रहा हूँ वो किसी समय पर बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहती थी, लेकिन अपने काम को लेकर नहीं बल्कि अपने रिलेशनशिप को लेकर। ये ऐसी एक्ट्रेस थी जो जब चाहे अपनी मर्जी से किसी भी फिल्म का हिस्सा बन जाती थी, किसी भी फिल्म को अपनी मर्जी से छोड़ देती थी, लेकिन किसी भी फिल्म मेकर की, किसी भी बड़े स्टार की इतनी हिम्मत नहीं होती थी कि कोई भी इससे सवाल जवाब कर सके। ये एक्ट्रेस है मोनिका बेदी। मोनिका बेदी का फिल्मी कैरियर बहुत बड़ा भले ही ना रहा हो, लेकिन चर्चित बहुत रहा है। मोनिका बेदी का जन्म हुआ था 18 जनवरी 1975 को पंजाब के छाबेवाल गांव में। मोनिका बेदी के पिता एक डॉक्टर थे, लेकिन अपनी डॉक्टरी छोड़कर साल 79 में मोनिका के पिता परिवार समेत नॉर्वे कंट्री चले गए। नॉर्वे जाने के बाद मोनिका के पिता ने कुछ दिन छोटी-मोटी नौकरी की और उसके बाद कपड़ों का अपना व्यापार कर लिया। मोनिका की स्कूलिंग नॉर्वे से ही हुई थी। ग्रेजुएशन की पढ़ाई करने मोनिका यूके चली गई और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से इंग्लिश लिटरेचर की पढ़ाई पूरी की। इसी दौरान मोनिका जब छुट्टियों में इंडिया घूमने आती थी तो इंडिया में उसने दिल्ली में एक्टिंग कोर्स में एडमिशन ले लिया था। जहां एक तरफ यूके में मोनिका की पढ़ाई खत्म हुई तो दूसरी तरफ दिल्ली में एक्टिंग कोर्स भी उसका पूरा हो गया था। इसके बाद मोनिका मुंबई आ गई। मुंबई आने के बाद मोनिका ने कथक डांस क्लास में एडमिशन ले लिया। इसी डांस क्लास के दौरान मोनिका पर नज़र पड़ी उस समय के बड़े एक्टर मनोज कुमार की। मनोज कुमार ने मोनिका को अपनी फिल्म में लीड रोल ऑफर किया, जिसे मोनिका ने पहली ही बार में साइन कर लिया। हालांकि ये फिल्म तो कभी बन नहीं पाई थी, लेकिन इसी फिल्म के दौरान मोनिका को बॉलीवुड की दूसरी फिल्मों के ऑफर आने लगे थे। इसी दौरान मोनिका की मुलाकात हुई फिल्म मेकर मुकेश दुग्गल से। मुकेश दुग्गल ने मोनिका को अपनी फिल्म के लिए साइन कर लिया था। मुकेश दुग्गल के अंडरवर्ल्ड से कनेक्शन थे। यही कारण था कि मुकेश जो है अंडरवर्ल्ड का डर दिखाकर लोगों से अपनी फिल्म में पैसा लगवाता था। मुकेश की दोस्ती जब मोनिका बेदी से हुई तो मुकेश मोनिका को अपनी फिल्म की हीरोइन बताकर लोगों से पैसे ऐंठने लगा था। मोनिका और मुकेश उन दिनों फिल्मी पार्टीज में एक साथ जाते थे। यही कारण था कि मोनिका जल्दी ही मुकेश दुग्गल की गर्लफ्रेंड के रूप में फेमस होने लगी। मुकेश के साथ घूमते फिरते मोनिका को एक साल बीत गया था और एक साल में ना तो मुकेश ने मोनिका को लेकर कोई फिल्म शुरू की और ना ही मोनिका को बाहर के बैनर की फिल्में साइन करने दी। इसके बाद मोनिका को लगा कि वो शायद किसी जाल में फंस गई है। लेकिन मोनिका ना तो इतनी बड़ी एक्ट्रेस थी कि आवाज़ उठाती और ना ही इतनी ताकतवर कि कोई कार्रवाई कर पाती। लेकिन इसी दौरान मोनिका को मुकेश के द्वारा दुबई में एक शो करने को कहा गया। मोनिका शो करने के लिए एग्री हो गई, क्योंकि उसे ना तो फिल्मों के ऑफर आ रहे थे, ना ही फिल्मों में काम मिल पा रहा था और ना ही कोई शो।
मोनिका शो करने दुबई जाती है, जहां मोनिका की मुलाकात होती है गैंगस्टर अबू सलेम से। अबू सलेम मोनिका को देखते ही प्यार करने लगता है। दोनों की कॉल्स पे बातें होने लगती है। मोनिका समझ गई थी कि अगर उसे मुकेश दुग्गल के चंगुल से निकलना है तो अबू सलेम को प्यार के जाल में फंसाना होगा। इसके बाद अबू सलेम और मोनिका बेदी के बीच में मुलाकातों का दौर शुरू हो जाता है। मोनिका के फिल्मी कैरियर की बात की जाए तो मोनिका को पहली फिल्म मिली थी 94 में एक्टर मनोज कुमार की, लेकिन ये फिल्म बन नहीं पाई थी। इसके बाद 95 में मोनिका ने एक तेलुगु फिल्म में काम किया। इसी साल हिंदी में डेब्यू किया था फिल्म सुरक्षा से। इसके बाद मोनिका ने मुकेश दुग्गल की कुछ फिल्में साइन की, लेकिन वो फिल्में कभी बन नहीं पाई। इसके बाद मोनिका ने 96 ईयर में एक तमिल फिल्म में फिर से एक्टिंग की। 97 में मोनिका की मुलाकात अबू सलेम से होती है। इसके बाद दोनों की दुबई में मुलाकातें होती रहती है, क्योंकि अबू सलेम इंडिया नहीं आ सकता था और अबू सलेम से मिलने मोनिका दुबई जाती थी और वहाँ पर उनका प्यार परवान चढ़ता गया। इसी बीच मार्च 98 में मुकेश दुग्गल की उसके बंगले में गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। मुकेश दुग्गल की हत्या किसने और क्यों करवाई, ये आज भी एक मिस्ट्री है। अबू सलेम कहता है कि मुकेश दुग्गल की हत्या मनीषा कोइराला ने सुपारी देकर छोटा राजन के गुंडों से करवाई थी, जबकि जो सबूत पुलिस को मिले थे वो कुछ और ही कहानी बयान कर रहे थे। खैर, ये एक अलग मुद्दा है जिसे किसी और वीडियो में बताऊंगा। मुकेश दुग्गल की हत्या के बाद मोनिका बेदी आज़ाद थी। उसके पास अबू सलेम की बदौलत एक समय पर 25 से ज़्यादा फिल्में थी। मोनिका ने इसी दौरान सलमान खान, संजय दत्त, गोविंदा, आदित्य पांचोली, सुनील शेट्टी, अर्जुन रामपाल जैसे नामी सितारों के साथ में काम किया था। ये सारी फिल्में मोनिका को अबू सलेम की वजह से मिली थी। 2001 में राजीव राय नाम का एक डायरेक्टर था, एक फिल्म बना रहा था। फिल्म का नाम था प्यार, इश्क और मोहब्बत। फिल्म बड़े बजट की फिल्म थी और बड़ी स्टार कास्ट वाली फिल्म थी। यही कारण था कि मोनिका बेदी इस फिल्म का हिस्सा बनना चाहती थी। मोनिका बेदी के प्यार अबू सलेम ने राजीव राय से कहा कि इस फिल्म में मोनिका मैडम को कास्ट किया जाए। राजीव राय ने मोनिका को फिल्म में लेने से मना कर दिया। इसके बाद राजीव राय के पास कुछ और कॉल्स आती है, धमकियां दी जाती है, मगर राजीव राय अपने फैसले पर अटल थे। इसके कुछ दिन बाद राजीव राय के ऑफिस में घुसकर कुछ लोग उन पर ताबड़तोड़ फायरिंग करते हैं। हालांकि राजीव को एक भी गोली नहीं लगती, लेकिन इस अटैक के बाद राजीव जो है इतना ज़्यादा डर जाता है कि भारत को पूरी तरह से छोड़कर विदेश में बस जाता है। लेकिन मोनिका बेदी मैडम को प्यार, इश्क और मोहब्बत फिल्म में काम करना था, तो अबू सलेम के गुंडों ने राजीव राय का पीछा विदेश में भी नहीं छोड़ा। आखिरकार राजीव को फिल्म प्यार, इश्क और मोहब्बत बनानी पड़ती है मजबूरी में, और मोनिका बेदी को उसमें रोल देना पड़ता है। हालांकि फिल्म जो है बाद में जब बनती है तो फ्लॉप हो जाती है। इसके बाद 2004 में राजीव ने एक और फिल्म बनाई थी, लेकिन वो कभी भी भारत वापस नहीं आया। इसके बाद इस बीच पूरे बॉलीवुड में ये फेमस हो गया था कि मोनिका बेदी बॉलीवुड और अंडरवर्ल्ड के बीच में मीडिएटर की तरह काम करती है।
किसी भी बॉलीवुड कलाकार को अंडरवर्ल्ड से कोई काम कराना होता था तो वो पहले मोनिका बेदी को बताता, उसे सेटिस्फाई करता और मोनिका बेदी आगे अबू सलेम को बताती। 2000 के दौर में अबू सलेम की लड़ाई दाऊद से हो जाती है और अबू सलेम को दुबई छोड़ना पड़ता है। अबू सलेम पहले यूएस जाता है, फिर कई देशों से होते हुए पुर्तगाल। इस दौरान अबू सलेम के साथ मोनिका बेदी थी और दोनों ने एक देश से दूसरे देश जाने के लिए फर्जी पासपोर्ट व फर्जी नाम का सहारा लिया था। इसके बाद पुर्तगाल में रहते हुए यानी इंडिया से जाने के बाद मोनिका ने जोड़ी नंबर वन और टाडा जैसी दो बड़ी फिल्मों में काम किया था। जोड़ी नंबर वन में जहां लीड रोल में गोविंदा और संजय दत्त थे, वहीं टाडा में धर्मेंद्र व मुकेश खन्ना लीड रोल में थे। यूएस और पुर्तगाल के सफ़र के दौरान ही मोनिका और अबू सलेम ने शादी भी कर ली थी। इसी बीच मोनिका बेदी ने अपना धर्म छोड़कर इस्लाम अपना लिया था और अपना नाम रखा था सना मलिक कमाल। वैसे मोनिका बेदी ने कभी भी इन बातों को स्वीकार नहीं किया कि उसने अबू सलेम से शादी की थी या अपना धर्म चेंज किया था, लेकिन अबू सलेम हमेशा से ये बयान देता आया है कि उसने अमेरिका में मोनिका से शादी की थी, वो भी उसका धर्म बदलवाने के बाद। 2002 तक किसी को ये नहीं पता था कि मोनिका बेदी दुनिया के किस कोने में रह रही है। 2002 में खबर आती है कि मोनिका बेदी और अबू सलेम को पुर्तगाल की पुलिस ने फर्जी पासपोर्ट के आरोप में गिरफ्तार कर लिया था। इसके बाद 2005 में मोनिका बेदी और अबू सलेम को इंडिया डिपोर्ट किया जाता है। इंडिया डिपोर्ट करते समय पुर्तगाल सरकार की ये शर्त थी कि इन दोनों को किसी भी केस में फांसी की सज़ा नहीं दी जाएगी। साथ ही भारत सरकार से उन केसेस का ब्यौरा भी मांगा गया जिनमें अबू सलेम फरार था। 2005 में भारत लाने के बाद अबू सलेम पर 93 ब्लास्ट केस चला तो मोनिका पर केस चला फर्जी पासपोर्ट का। मुकेश दुग्गल की हत्या में सीधे सीधे नाम मोनिका का भी आता है, लेकिन पुलिस ने उस दिशा में कभी भी कोई कार्रवाई नहीं की। फाइनली 2007 में मोनिका को फर्जी पासपोर्ट का दोषी माना गया और दो साल की सजा हुई, सिर्फ दो साल की। लेकिन उतनी सजा वो पहले ही जेल के अंदर काट चुकी थी, इसलिए उसे 2007 में ही रिहा कर दिया जाता है। जेल से निकलने के बाद मोनिका को ऑफर हुआ बिग बॉस का शो। मोनिका बेदी ने शो में पार्टिसिपेट किया, लेकिन वहां पर ज़्यादा दिन टिक नहीं पाई। यहाँ से निकलने के बाद मोनिका ने कुछ रीजनल फिल्मों में काम किया, जिसमें तमिल और बंगाली फिल्में मुख्य थी। 2007 में जेल से निकली, बिग बॉस में पार्टिसिपेट किया और उसके बाद मोनिका का नाम एकदम से चर्चाओं से गायब हो जाता है। मोनिका का नाम चर्चा में आया साल 2012 में। दरअसल मोनिका ने एक नेपाली फिल्म में काम किया था। फिल्म का नाम था परिचय।
इस फिल्म के डायरेक्टर ने मुंबई में एक एफआईआर दर्ज कराई जिसमें मोनिका पर आरोप लगाया गया था कि वह उसे अंडरवर्ल्ड से जान से मरवाने की धमकी दे रही है और धमकी के उसे मैसेज कर रही है। हालांकि बाद में इस केस का क्या परिणाम हुआ था ये पता नहीं चल सका था। इसके बाद मोनिका ने दो तीन पंजाबी फिल्मों में काम किया और पूरी तरह से गायब हो गई। मोनिका बेदी को जेल से छूटने के बाद राजनीति का भी ऑफर आया था, लेकिन उसने हर बार मना कर दिया। आज मोनिका बेदी फिल्मों में तो नज़र नहीं आती है, लेकिन फिल्मी पार्टीज़ में वो अक्सर दिखाई देती रहती है। मोनिका बेदी कहने को एक एक्ट्रेस थी, लेकिन उसकी कहानी पूरी तरह फिल्मी है। अंडरवर्ल्ड अक्सर कलाकारों को यूज करता है, लेकिन मोनिका बेदी ने एक्ट्रेस बनने के लिए अंडरवर्ल्ड को जी भर के यूज़ किया था। मोनिका बेदी के बारे में आपकी क्या राय है या इसकी कहानी के बारे में आप क्या सोचते हैं, ज़रूर बताना। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।